नमस्कार दोस्तों मैं भोलेनात पंडेक बर फिर आप सभी का बहुत बूस्ट वागत करता हूँ अपने इस यूट्यूब चानल पर और दोस्तों आज हम लोग NCRT Class 11 Math की Exercise 1.3 का Question No.7 डिसक्स करने माले हैं इसके पहले मैंने Question No.12345 और 6 पिछले वीडियो में डिसक्स कर लिया है मुझे उम्मीद है आपने उस वीडियो को देखा होगा और नहीं देखा है तो अब इन वीडियो को जाके देख लीजिए साथ साथ में Set Theris Related Useful Concept को भी आप देखने जी ताकि यह सारे जो Questions मैं आप सभी के साथ डिसक्स करूँ वो Question आप सभी को समझ में है फिला मैं आए बात करते Question No.7 के बारे में बोट पे आपके सामने लिखा हुआ है Question No.7 क्या है आप पहले पढ़िए इस Question को Question No.7 यहां पर देख रहे हैं यहां पर 1,2,3,4 यह चार options दिये गए हैं जिसको आपको Set Builder Form में लिखना है दोस्तों ठीक है Set Builder Form में इनको रिप्रजेंट करना है आपको यह सारे के सारे Intervals के Form में लिखे गया है तो कैसे क्या होता है Interval का Concept और कैसे किसी Set Builder को Interval में लिखते हैं इस पे मैंने Proper एक Video बनाया है Concept का जिस वीडियो को यह आपने नहीं देखा है तो उस वीडियो का Link में उपर I Button में देदेता हूँ और इस वीडियो के Indie Screen पर भी उसका Link में देदेता हूँ तो वहाँ पर भी जाके आप उस वीडियो को देख लिजिए अगर देखा है तो यह Question आपको समझ में आएगा और यदि नहीं देखा तो पहले Sure कि आप उसको देख लिजिए उसके बाद यह Question आपको Properly और अच्छे से समझ में आ जाएगा फिलाल में आएए चलिता है, solution की बात करते है यहाँ पर देखियो Question No.7 का Part 1 दिया है Minus 3 to 0 यह Open Interval है दोस्तों ठीक है This is Minus 3 to 0 और यह क्या है Open Interval है Open Interval में आप सबी जानते हो कि Border के जो Numbers होते हूँ उनको नहीं लेते हैं ना तो Minus 3 को लेना है ना तो 0 को लेना है क्योंकि दोनों पर Open Bracket लगा हुआ है तो Minus 3 को भी नहीं लेना है और 0 को भी नहीं लेना है इसलिए यहाँ पर मैंने Equal to का साइन नहीं लगा रहा हूँ केवल X greater than minus 3 and X is less than 0 हम लोग यहाँ पर लगा रहा है ठीक है आज़े बात करते हैं question number 2 का यहाँ पर लिखना है आपको तो 6 को भी include करना है 12 को भी include करना है क्योंकि दोनों पर Close Bracket लगा है तो अब क्या करोगे X such that X X belongs to real number ठीक है और X यहाँ से कहां से लोग पर यह 6 से लेके 12 तक मतलब X will be greater than 6 greater than or equals to 6 because यहाँ पर यह big bracket है इसका मतलब क्या होता है कि आपको 6 को भी include करना है and X will be less than or equals to 12 ठीक है X will be less than or equals to 12 ठीक है क्यों क्योंकि यहाँ पर जो X आप ले रहे हो और 6 से लेके 12 के 20 के सारे numbers को तो ले ही रहे हो लेकिन 6 को भी लोगे क्योंकि यहाँ पर close bracket है 12 को भी लोगे क्योंकि यहाँ भी close bracket लगाया हुआ है ठीक है इसके बारे में मैंने चर्चा किये दोस्तों वीडियो में तो आप जाके पहले interval वाले वीडियो को देख लीजे मुझे उम्मीद है उसके बाद आपको यह सारे concept विजली समझ में आ जाएंगे ठीक है इसके बाद आगे part 3 के बात करते हैं यहाँ पर भी देखे क्या लिखेंगे हम लोग x as that x x belongs to real number और x क्या हो जाएगा बताओ 6 ठीक है आप 6 से लेके 12 के बीच के सारे numbers को तो ले रहे हो साथ-साथ में आप 6 को नहीं ले रहे हो लेकिन 12 को आप include कर रहे हो अपने answer में ठीक है आए बात करते हैं इसके बाद इस question को यह लिखा है close bracket में minus 23 to 5 5 पे open लगा है क्या हो जाएगा यह हो जाएगा x does that x x belongs to real number and x is from minus 23 minus 23 to 5 minus 23 to 5 लेकिन minus 23 पे देख रहे हो आप big bracket है इसका मतलब यहाँ पे क्या लिखेंगे minus 23 पे क्या लिखेंगे close bracket लगाएगे मतलब close bracket है इसलिए यहाँ पे equal to का भी sign लगाएगे और 5 पर open bracket है इसलिए यहाँ पे लोग नहीं लगाएगे क्यों नहीं लगाएगे इसलिए नहीं लगाएगे क्योंकि 5 को include नहीं करना है यह सारी बाते मैंने इंटर्वल के one set में आप सभी के साथ discuss किया है फिलाल में तो यह question number 7 का solution exercise 1.3 का class 11th math ncrt का ठीक है तो जोस्तों यह रहा solution anxiety class 11th math exercise 1.3 के question number 7 के चारो पाट का मुझे उम्मीद है यह solution आपको प्रापली समझ में आया है यदि फिर भी एगर कुछ doubt रह गया नहीं समझ में आया है तो उसके case में आप नीचे comment box में type करो जो कोई भी doubt है जिस minute पर doubt है आप वहाँ पे mention करो मैं आपको तुरंत reply दूँगा और reply नहीं कर पाया तो मैं उस पर वीडियो बना दूँगा अगर ज्यादा लोग को उस पर doubt रहा तो क्योंकि आपको doubt सारा कुछ clear रहे और आपको प्रापली जो मैं समझाना चाहता हूँ बास समझ में आई यही मेरा लच्छ है तो बस यदि वीडियो पसंद आए हूँ तो like कर दो चैनल पर नहीं हो तो subscribe करके बेल आगाइन को प्रेस कर दो क्योंकि regularly मैं class 11th 12th और ITJ से related जो भी topics है mathematics का वो इस चैनल पर मैं discuss करता रहता हूँ आप सभी के साथ कुछ मैंने discuss किया है कुछ मेरे को discuss करना है तो मैं आपका सेवा कर रहा हूँ आप मेरा सहयोग करें वीडियो को like करें, चैनल को subscribe करें बेल आइकन को press करें और साथ-साथ में अपने दोस्त को इस वीडियो को share भी कर दें बागी दोस्तों इस वीडियो में इतना ही फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए टॉपिय के साथ बागी तब सक सीखते रहे है, सीखाते रहे है खुद को और देश को आगे बढ़ाते रहे है जाहिंद, चैनल भारत